चाचा टिन्गू अपने परिवार के साथ मिलकर घर में गर्मी की छुट्टियों का आनंद ले रहे होते हैं। इस दौरान दिन भर टीवी देखते, रात को छत पर सोते और खूब सारी बातें करते। लेकिन एक रात को चाचा टिन्गू को आसमान में कुछ उड़ता हुआ दिखाई दिया। उसे देखकर चाचा टिन्गू बोले, भतीजे देख आसमान में क्या उड़ रहा है। तब भतीजा लंबू पहलवान बोला, चाचा जी ये तो एलियंस की उड़नतस्तरी है। फिर चाचा ने कहा, हाँ भतीजे, मुझे भी ये एलियंस का यूएफओ लगता है। हमारे गांव के ऊपर इस बार क्या पता कौन सी बला आने वाली है। अब अगले दिन गांव के लोगों की गाड़ियां अचानक हवा में उड़ने लगी। ये देखकर गांव वालों के पसीने छूट गए। सब चिल्लाने लगे कि ये क्या हो रहा है। और उन्होंने देखा कि सारी गाड़ियां उड़कर आसमान में एलियन के यूएफओ में जा रही थी। सब भागकर चाचा टिन्गू के पास पहुंचे और जाकर उनको सारी बात बताई। तब चाचा बोले, मैंने और भतीजे ने तो इसको कल रात को ही देख लिया था, पर मुझे यह मालूम नहीं था कि ये एलियन हमारे ही गांव पर अटैक करने वाले हैं। तुम लोग चिंता मत करो, अब की बार आने दो साले एलियंस को, मेरा भतीजा उनको ऐसी जगह भेजेगा जहां से साले वापस लौटकर कभी नहीं आ पाएंगे। अब कुछ दिन बाद चाचा अपनी कार की सर्विस करवाने के लिए शहर के एक सर्विस सेंटर पर पहुंचे। वो वहां पर सर्विस करवाने लगे ही थे कि उनको बाहर से कुछ लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। वो दौड़कर बाहर आए तो देखा एलियंस उड़नतस्तरी से नीचे उतर रहे थे।
All hands abandon ship.
ये नज़ारा देखकर तो चाचा टिन्गू की धड़कनें तेज होने लगी और बोले कि अब तो शहर की वाट लगने वाली तय है, इससे पहले कुछ गड़बड़ हो मुझे भतीजे लंबू पहलवान को फोन करके बुला लेना चाहिए। और चाचा ने फोन लगाकर फटाफट लंबू को आने के लिए बोला और भतीजा लंबू पहलवान बड़ी बड़ी छलांगे मारता हुआ जल्दी से मार्केट पहुंचा। मार्केट पहुंचते ही लंबू पहलवान एलियंस से लड़ने लगा, पर एलियन बहुत सारे थे। उन्होंने भी लंबू पहलवान पर अटैक कर दिया। कुछ देर तक लड़ने के बाद एलियंस वहां से जाने लगे। तब चाचा ने भतीजे से कहा, लंबू एलियन भाग रहे हैं, इनको रोक भतीजे। तब लंबू पहलवान ने जाकर उनकी कुछ उड़नतस्तरियों को हवा में फेंककर तोड़ दिया, लेकिन तभी आसमान में एक बड़ा यूएफओ आया और उन सबको उड़ाकर ले गया।
All hands abandon.
चंपकपुर गांव में चाचा टिंगू और भतीजा लंबू पहलवान रहते हैं। एक दिन चाची ने चाचा को बैंक जाकर पैसे जमा करवाने के लिए बोला।
चल भतीजे बैंक चल, मुझे कुछ पैसे जमा कराना है।
ठीक है चाचा जी चलिए।
चाचा टिंगू और भतीजा लंबू पहलवान दोनों अपनी गाड़ी से बैंक चले जाते हैं। बैंक पहुंचने पर उन्होंने देखा कि बैंक के बाहर बहुत भीड़ लगी होती है। तब चाचा बोले,
मुझे लगता है भतीजे बैंक के अंदर कुछ गड़बड़ है, चल अंदर चल के देखते हैं।
दोनों चाचा भतीजे जैसे ही अंदर गए तो उन्होंने देखा कि कुछ लुटेरे बैंक लूट रहे थे। तब चाचा बोले, भतीजे शुरू हो जा।
जय बजरंग बली, रुको कमीनो, तुम्हारी नानी याद दिलाता हूँ।
और भतीजा लंबू पहलवान देखते ही देखते सब लुटेरों को उठा उठा कर पटकने लगता है। तभी एक लुटेरा लंबू पहलवान के आगे पिस्तौल लेकर खड़ा हो जाता है और बोलता है, अपने हाथ ऊपर करो नहीं तो अभी यही के यही ढेर कर दूंगा। ये नज़ारा देखकर चाचा हंसने लगे। तो लुटेरा बोला, ये बुढ़ऊ पगला गया है शायद, मुझे लगता है इसको जल्दी ऊपर जाना है।
अबे पागल, जिसको तू पिस्तौल दिखा रहा है उसके ऊपर इसका कोई असर नहीं होता, क्योंकि ये पाताल लोक से आया है और इसका नाम लबू पहलवान है। ये ना तो किसी से डरता है न ही किसी से मरता है। भतीजे उठा के पटक इसको बाहर, ज्यादा होशियारी दिखा रहा है।
जय बजरंग बली, तोड़ दुश्मन की नली।
कुछ देर बाद पुलिस भी आ गई और लुटेरों को पकड़ लिया गया। उधर बैंक मैनेजर ने आकर चाचाजी से पूछा, आपको कैसे पता चला कि बैंक लुट रही है? तब चाचा टिंगू बोले,
मैनेजर साहब ये कमाल तो आपकी चाची ने किया है, वो आज हमको बैंक पैसा जमा करवाने ना भेजती तो आज आपका बैंक लुट गया होता।
ये बात सुनकर बैंक मैनेजर ने चाचा जी को धन्यवाद बोला और दोनों चाचा भतीजे घर को चले आए।
टिंगू चाचा के गांव चंपकपुर में सब लोग मस्ती से अपना जीवन यापन कर रहे थे। अचानक एक दिन गांव में एक आंख वाला गेंडा सिंह राक्षस आ गया और गांव के लोगों का जीना हराम कर दिया। जब चाहे वो राक्षस किसी को भी मारकर खा जाता। सब लोग उसके आतंक से परेशान हो गए। एक दिन चाचा टिंगू भी अपने घर का कुछ सामान खरीदने के लिए बाजार गए हुए थे, तो वह राक्षस वहां भी आ गया और बाजार में लोगों को मारने लगा। ये देखकर चाचा सोचने लगे, ये कौन सी आफत आ गई अब। इस आफत से तो मेरा भतीजा लंबू पहलवान ही निपट सकता है। और वो भागकर अपने घर गए और अपने भतीजे लंबू पहलवान को वापस लेकर बाजार आए।
लेकिन वो राक्षस जब तक बाजार को पूरा तहस-नहस करके और वहां के लोगों को मारकर जा चुका था, वो नज़ारा देखकर चाचा बोले, भतीजे हमें आने में देर हो गई, मुझे लगता है वो राक्षस अब दोबारा नहीं आएगा। तभी वहां के लोग बोलने लगे, चाचा टिंगू इस राक्षस से हमें बचाओ, नहीं तो ये पूरे गांव को खा जाएगा। ये सुनकर चाचा बोले, तुम चिंता मत करो, इसको तो मेरा भतीजा लंबू पहलवान ही देख लेगा, बस एक बार ये साला इसे मिल जाए, उसकी तो ये चटनी बनाकर रख देगा। टिंगू चाचा की बात सुनकर गांव वालों को कुछ अच्छा महसूस हुआ और वो सब अपना काम करने लग गए और टिंगू चाचा और भतीजा भी वापस अपने घर को आ गए। अब अगले दिन चाचा टिंगू और भतीजे को पास के गांव में कुछ काम पड़ गया तो वो दोनों अपनी गाड़ी में बैठकर जाने लगे। तभी सामने से वो राक्षस भी उनको आता हुआ दिखाई दिया। अब लंबू पहलवान तो इसका ही इंतजार कर रहा था, वो तो गाड़ी से उतरकर उस राक्षस से जा भिड़ा। लंबू पहलवान और गेंडा सिंह में भयंकर लड़ाई हुई। कभी लंबू उसको उठाकर पटकता तो कभी गेंडा सिंह लंबू को उठाकर फेंकता, क्योंकि गेंडा सिंह भी लंबू पहलवान जितना लंबा चौड़ा था। इस कारण वो आसानी से लंबू पहलवान के चंगुल में फंस नहीं पा रहा था। ये सब देखकर चाचा टिंगू को एक बात याद आई कि इस राक्षस की अगर दूसरी आंख भी फोड़ दी जाए तो फिर इसे आसानी से मारा जा सकता है। ये सोचकर चाचा ने लंबू पहलवान को बोला, भतीजे ये ऐसे नहीं हारेगा, तुझे इसकी दूसरी आंख भी फोड़नी पड़ेगी, तब जाकर तू इसे मार पाएगा। ये सुनकर भतीजे ने अपना तीर बाण निकालकर उसकी दूसरी आंख में तीर चला दिया। जैसे ही तीर उसकी आंख में लगा और वो जोर से चीखने लगा। फिर लंबू पहलवान ने मौका देखकर उसको उठाकर ऐसा फेंका कि उसका पूरा दम निकल गया। चंपकपुर गांव में सब लोग खुशहाली से रहते हैं, पर एक दिन गांव के लोगों के गाय, भैंस आदि जानवर अचानक गायब होने लग जाते हैं। सब गांव वाले परेशान होकर चाचा टिंगू के पास जाकर उनको इस समस्या के बारे में बताते हैं। चाचा टिंगू से गांव वालों का दुख देखा नहीं गया और वो बोले, आप लोग चिंता मत करो, मैं भतीजे लंबू पहलवान के साथ गांव के बाहर जाकर देखता हूँ, शायद कुछ पता चल जाए। यह सुनकर गांव वाले वहां से अपने घरों को चले गए। थोड़ी देर बाद चाचा टिंगू ने भतीजे लंबू पहलवान को बुलाया और दोनों गांव के बाहर जाने लगे।
गांव के बाहर पहुंचने पर चाचा को किसी बड़े जानवर के पैरों के निशान दिखाई दिए। निशान देखने के बाद चाचा टिंगू ने सोचा कि ये निशान किसी छोटे जानवर के नहीं हो सकते, ये तो किसी बड़े जानवर के लगते हैं। तब चाचा ने लंबू पहलवान से कहा, भतीजे आज रात हमें यही गांव के बाहर रुकना पड़ेगा। और दोनों शाम को अपने घर भोजन करने के बाद वापस गांव बाहर जाकर उस जानवर का इंतजार करने लगे। थोड़ी रात गुजरने के बाद चाचा टिंगू ने देखा कि आसमान में बड़ा सा जानवर उड़ता हुआ गांव की तरफ जा रहा था। तब चाचा बोले, भतीजे लंबू उठ जल्दी चल, हमें इसका पीछा करना होगा। दोनों उसके पीछे दौड़ने लगे। कुछ ही देर में वो ड्रैगन गांव के जानवरों के बाड़े में पहुंचकर वहां के जानवरों को मारकर खाने लगा। ये देखकर चाचा टिंगू बोले, भतीजे जानवरों को बचाओ। और भतीजा लंबू पहलवान जाकर ड्रैगन से लड़ने लगा। कुछ देर लड़ने के बाद वो ड्रैगन हवा में उड़ने लगा और वापस गांव के बाहर जाने लगा। ये देखकर चाचा बोले, चलो लंबू इसका पीछा करते हैं। पीछा करते करते उन्होंने देखा कि वो ड्रैगन गांव के बाहर की पहाड़ियों में जाकर कहीं गायब हो गया। तब चाचा टिंगू बोले, भतीजे अभी रात में इसका पीछा करना ज्यादा खतरनाक होगा, हम कल सुबह दोबारा आकर इन पहाड़ियों में इसका ठिकाना ढूंढेंगे। अब अगली सुबह दोनों चाचा भतीजे ने गांव वालों को जाकर सारी बात बताई और वो सारे गांव वाले मिलकर उस ड्रैगन को मारने के लिए उनके साथ जाने की जिद करने लगे। तब चाचा ने सबको बोला, ड्रैगन को मारने के लिए मेरा भतीजा लंबू पहलवान ही काफी है, आप लोग चिंता मत करो, आज उस ड्रैगन का काम तमाम हो जाएगा। और दोनों जंगल में होते हुए पहाड़ों में पहुंचे। वहां उन्होंने देखा कि ड्रैगन सो रहा था। तब चाचा बोले, भतीजे यही सही मौका है इसको उठाकर पटकने का। और लंबू पहलवान जाकर के ड्रैगन को मारने लगा। ड्रैगन भी उसके ऊपर आग बरसाने लगा। तब लंबू पहलवान भी कहाँ कम था, उसने भी पूरा जोर लगाकर ड्रैगन से लड़ाई की और अंत में उसको मार गिराया। दोनों चाचा भतीजे ड्रैगन को गाड़ी में पटककर गांव में ले आए। चंपक गांव के लोग रोज नहाने के लिए पास की एक नदी में जाते हैं। वहां पर सब ठीक चल रहा था कि एक दिन वहां पर एक दानव गब्बर सिंह आ गया और वहां नहा रहे लोगों को मारने लगा। सब लोग अपनी जान बचाकर भागने लगे। फिर भी उस दानव ने बहुत लोगों को मार दिया था। तभी वहां के कुछ लोग चाचा टिंगू को जाकर सारी बात बताते हैं। तब चाचा बोलते हैं, तुम चिंता मत करो, मैं और मेरा भतीजा लंबू पहलवान कल सुबह आप लोगों के साथ नदी पर नहाने चलेंगे।
और उस दानव को भी देख लेंगे। चाचा की बात सुनकर गांव वाले वहां से चले गए। अब चाचा ने लंबू पहलवान को बुलाकर समझाया कि कल उस दानव को कैसे उठा के पटकना है। तब लंबू पहलवान भी जाकर अपने हथियारों के साथ प्रैक्टिस करने लगा। अब अगली सुबह वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर लेना मित्रों। चाचा और लंबू पहलवान दोनों गांव वालों के साथ उस नदी पर जाने लगे। थोड़ी देर स्नान करने के बाद अचानक उनको गब्बर सिंह के हंसने की आवाज आने लगी। तभी चाचा समझ गए कि दानव गब्बर सिंह आ गया। तभी चाचा ने भतीजे को इशारा किया और भतीजा लंबू पहलवान गब्बर सिंह से बोला, गब्बर सिंह मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तब गब्बर सिंह फिर से हंसने लगा और बोला, तेरे जैसे कितने ही पहलवानों को मैं अब तक ठिकाने लगा चुका हूँ, तू कौन से खेत की मूली है? तब लंबू बोला, ये तो अभी पता चल ही जाएगा कि कौन किसको ठिकाने लगाता है। और दोनों में लड़ाई शुरू हो गई। दोनों के बीच भयंकर युद्ध हुआ क्योंकि दोनों ही बहुत बलशाली थे। अब दानव खुद को हारता हुआ देखकर वहां से उड़कर जाने लगा। तब चाचा बोले, भतीजे पकड़ साले को, कहीं ये भाग न जाए। पर वो दानव बहुत चमत्कारी था, तो वो देखते ही देखते सबकी आंखों के सामने गायब हो गया। तब चाचा ने कहा, भतीजे मुझे लगता है ये अब दोबारा नहीं आएगा। सब लोग दिवाली मनाने के बाद एक दूसरे के घरों पर जा जाकर बधाइयां देने में लगे हुए थे। तभी छोटू को पीछे से किसी के चीखने चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। उसने देखा तो पता चला गांव में ज़ॉम्बीज मतलब मरे हुए लोगों का वापस जिंदा होना का अटैक हुआ था। पूरे गांव के लोग ज़ॉम्बीज के इस अचानक हुए हमले से डर गए थे और वो ज़ॉम्बीज जिसको भी काटते वो भी उनके इन्फेक्शन से ज़ॉम्बीज में कन्वर्ट हो जाता। अब ये सब नज़ारा देखकर छोटू ने सोचा, अब तो इंस्पेक्टर pakodasingh और चाचा टिन्गू और उनके भतीजे लंबू पहलवान को बुलाना ही पड़ेगा। और उसने जल्दी से फोन करके चाचा टिन्गू और pakodasingh को इन ज़ॉम्बीज के खिलाफ जल्दी कुछ एक्शन लेने के लिए कहा।
और छोटू की बात सुनकर चाचा टिन्गू भतीजे लंबू पहलवान को लेकर तुरंत ढोलक गांव के लिए निकल गए। उधर इंस्पेक्टर pakodasingh भी धमाकापुर पुलिस चौकी से उनके जूनियर इंस्पेक्टर मलिंगा को लेकर तुरंत छोटू के गांव के लिए निकल गए। सारे सुपर हीरोज सबसे पहले छोटू के घर पहुंचे और वहां सब मिलकर प्लान बनाने में लग गए कि कौन किस दिशा में जाएगा और ज़ॉम्बीज को मारेगा। तभी चाचा टिन्गू ने बोला कि खाली इनको मारने से काम नहीं चलेगा, हम लोगों को इनके बॉस सुपर ज़ोंबी जॉन्डिस को मारना होगा, क्योंकि ये सब उससे ही इन्फेक्टेड होकर हमारे गांव में आ रहे हैं। और छोटू, तुम्हें भी अपना डेविल वाले अवतार में आना पड़ेगा, क्योंकि हम सबको एक साथ मिलकर इन सबको चकमा देते हुए अपनी अपनी गाड़ियों में सवार होकर उस सुपर ज़ोंबी जॉन्डिस के पास पहुंचना होगा। और सारे सुपर हीरोज मिलकर उन ज़ॉम्बीज को खत्म करने के लिए निकल गए। और सब सुपर हीरोज देखते ही देखते उन ज़ॉम्बीज को मारने लगे और धीरे धीरे जॉन्डिस के अड्डे की तरफ पहुंचने लगे। उन्होंने वहां जाकर देखा तो वो ज़ोंबी जॉन्डिस तो उनकी सोच से काफी बड़ा निकला, पर फिर भी सब हीरोज जाकर उससे भिड़ने लगे और उन सब के बीच घमासान लड़ाई हुई, पर वो मरने का नाम नहीं ले रहा था, क्योंकि वो तो ऑलरेडी मरा हुआ था। सब सोचने लगे कि अब इसको कैसे मारा जाए। तभी हमारे इस कहानी के नए सुपर हीरो तूफान द थंडर मैन, जब हम आते हैं तो सब थम जाते हैं। तूफान द थंडर मैन की एंट्री हुई और उन्होंने उस सुपर ज़ोंबी जॉन्डिस को अपनी आंखों की लेजर लाइट से जलाकर वही राख कर दिया। मित्रों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।